Hello everybody, welcome to my channel, it's me tarot 313। कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखने वाले हैं persononyourmind, वो आपके लिए करंटली कैसा फील कर रहे हैं, क्या है उनके current feelings and emotions, plus उनका नेक्स्ट मूव क्या रहेगा। सो गाइस, ये रीडिंग जो है वो कलेक्टिव है, जनरल एनर्जीज हैं, so don't take anything personal. Easily जितना रेजोनेट होता है well and good and fly the rest. अगर आप चैनल पे न्यू हैं, must like share and subscribe. And for personal readings मेरे ईमेल या फिर Instagram पे आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स मेंशन है। सो, अपने पर्सन पे फोकस करिए, थ्री टाइम्स उनके नेम को रिपीट करके अपनी एनर्जीज अलाइन करें। आपका उनके साथ चाहे जैसा भी कनेक्शन चल रहा है, इस टाइम सिचुएशन चाहे जैसी भी है आपके इस कनेक्शन की, जिस पर्सन के लिए आप रीडिंग को देख रहे हैं, आप इस पर्सन के लिए रीडिंग को देख सकते हैं। बस आपने करना ही है पॉजिटिव रहना है and with a positive attitude and with a positive vibration. उनका नाम मेंशन करते हुए थ्री टाइम्स अपनी एनर्जीज़ को कनेक्ट करते हुए वीडियो को लाइक मस्ट करना है ताकि रीडिंग्स की जो एनर्जीज़ हैं वो आपसे एक्यूरेटली रेजोनेट हो सकें। सो लेट्स सी जान लेते हैं जो भी पर्सन आपके माइंड में है, जो भी सिचुएशन आपकी उनके साथ चल रही है करंटली, वो आपके लिए फील कैसा कर रहे हैं। First we have gratitude, then we have acceptance, then we have perfection. Right now ये जो जो भी पर्सन है ना गाइस, डेफिनेटली ऐसे देख रहे हैं कि ये इस टाइम आपको एक्सेप्ट करना चाहते हैं और साथ ही साथ इस टाइम आप दोनों के दरमियान जो सिचुएशन चल रही है ये पर्सन उसको भी एक्सेप्ट कर रहे हैं। पहले हो सकता है कुछ टाइम पहले इन्होंने उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया, ये इंसान डिनाई कर रहे थे किसी ना किसी चीज़ से, बट राइट नाउ जो भी सिचुएशन आप दोनों के दरमियान चल रही है ये उस सिचुएशन में चीज़ों को डेफिनेटली बहुत ही परफेक्टली वे में एक्सेप्ट कर रहे हैं। उनको फील हो रहा है कि जो भी कुछ होता है वो डेफिनेटली किसी अच्छाई के लिए होता है, या जो भी इस टाइम आप दोनों के दरमियान सिचुएशन चल रही है, जो भी इस टाइम आप दोनों के दरमियान मतलब लाइक जो भी कनेक्शन में आपके चल रहा है, इनको फील हो रहा है कि डेफिनेटली उसके पीछे कुछ ना कुछ जो है वो यूनिवर्स का प्लान है। सो दैट्स वाई वो चीज़ों को बहुत ही एक परफेक्शन के साथ देख रहे हैं। अगर पास्ट में इस इंसान ने आपको अपने लिए परफेक्ट नहीं समझा या कंसीडर नहीं किया आपको एक बड़े अच्छे इंसान के तौर पे, तो अभी ऐसे दिख रहा है कि पर्टिकुलर टाइम जो ऐसा चल रहा है ना, तो ये इंसान फील कर रहे हैं कि आप ही इस पर्सन के लिए एक परफेक्ट हो। अगर पास्ट में इस इंसान को आपके अंदर कुछ ना कुछ इम्परफेक्शन दिख रही थी, तो अभी इस इंसान को फील हो रहा है कि आप टोटली परफेक्ट पर्सन हो और आप जैसे हो ये इंसान आपको उसी तरह से एक्सेप्ट करना चाहते हैं और यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड शो करना चाहते हैं। This person really want support you right now और आपको अप्रिशिएट करना चाहते हैं जो पास्ट में हो सकता है इन्होंने नहीं किया, बिकॉज राइट नाउ इनको आपकी तरफ से एक बड़ी ना स्वीट और क्यूट सी लाइक आपको लेकर फीलिंग्स आ रही हैं, तो ये चीज़ों को एक्सेप्ट कर रहे हैं। आप में से कुछ लोग हो सकता है बेकिंग वगैरह करते हो, या आप या फिर ये कुछ बेकरी वगैरह में भी हो सकता है कोई लोग एज अ शेफ़ वर्क करते हैं, कुछ लोगों की तरफ से ये भी एनर्जी मुझे आ रही है।
And then we have impatience. But right now ऐसी सिचुएशन दिख रही है कि ये हर चीज़ को एक्सेप्ट करते हुए, आपको परफेक्ट देखते हुए ये आपकी तरफ आना चाहते हैं और बहुत ही ज़्यादा इम्पेशेंटली ये पर्सन वेट कर रहे हैं आप लोगों के साथ दोबारा से कनेक्ट होने का। हो सकता है आपकी बातचीत नहीं हो रही कुछ लोगों की, यस ये आपकी तरफ आना चाहते हैं, बट कुछ लोग हो सकता है अ लिटिल बिट कन्फ्यूजन है उनको, या फिर कंफ्यूज हैं, या फिर आपके दरमियान कुछ ना कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो चुकी हैं या कुछ ना कुछ कम्युनिकेशन क्लियर नहीं हुई जिसकी वजह से ये पर्सन कंफ्यूज हैं कि अब वो आपसे किस तरह से बात करें। बिकॉज यहाँ पे दिख रहा है कि ये इंसान आपको अप्रोच करना चाहते हैं, आप तक रीच आउट करना चाहते हैं, लेकिन उनको कन्फ्यूजन हो रही है कि क्या अब आप इनको एक्सेप्ट करोगे, क्योंकि पास्ट में तो इस इंसान ने डेफिनेटली आपको एक्सेप्ट करने से पहले या आपको एक्सेप्ट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हो सकता है चीज़ों को नोटिस किया है या फिर आपको इम्परफेक्ट समझा है, बट अब उन, उनको आप में एक परफेक्शन, परफेक्शन दिख रही है, या फिर हो सकता है आप लोगों ने अपने ऊपर काफ़ी ज़्यादा वर्क किया है, दैट्स वाई। बट ये पर्सन को बेसब्री से इंतज़ार है आप लोगों की तरफ आने का, और आपके दरमियान जो भी कोई सिचुएशन चल रही है जो शायद आपके दरमियान चीज़ों को कंफ्यूज कर रही है, ये उस चीज़ों को क्लियर करना चाहते हैं। वी हैव रिन्यूअल, यस ये पर्सन जो भी है ये अब आपके साथ इस कनेक्शन को दोबारा से रिन्यू करना चाहते हैं ताकि आपके और इनके कनेक्शन में पॉजिटिविटी आ सके और हैप्पीनेस आ सके। कुछ लोगों का स्टार साइन लियो हो सकता है, सेगिटेरियस, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी भी मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग आ रही है। बट ये जो भी पर्सन है ना, ये आपके दरमियान जो भी कन्फ्यूजन सिचुएशन है या कुछ अनक्लियर स्टफ़ है ना, ये उसको क्लियर करके आपके साथ दोबारा से रिन्यू करना चाहते हैं आपके इस कनेक्शन को, ताकि ये दोबारा से आप लोगों की प्रेजेंस को बेसिकली अप्रिशिएट कर सकें। या now let's see from the tarot, persononyourmind, क्या है उनके करंट फीलिंग्स एंड emotions. And मुझे लगा ना जैसे यहाँ पे भी एंजल्स हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं इस इंसान को फील हो रहा है कि एंजल्स इस पर्सन को गाइड कर रहे हैं और इनकी हेल्प कर रहे हैं आप लोगों के साथ दोबारा से इस रिलेशनशिप को, इस कनेक्शन को रिन्यू करने के लिए। हम्म, let's see more, persononyourmind, current feelings and emotions, क्या है उनके current feelings and emotions. We have death, या डेफिनेटली ये दोनों कार्ड हमारे पास रिन्यू के हैं, न्यू बिगनिंग के हैं। सो ये जो भी पर्सन है आपके साथ इन्होंने ब्रेकअप तो कर दिया हुआ है, कनेक्शन ख़त्म कर दिया हुआ है, बट ये पर्सन जब अपने दिल के अंदर झांकते हैं तो उनको फील होता है कि अभी भी आप इस इंसान के दिल में हो। सो इसी वजह से ये अब आपके साथ इस कनेक्शन को दोबारा से रिन्यू करना चाहते हैं। दे रियली वांट कि आपके दरमियान जो भी कन्फ्यूजन चल रही है, जो भी सिचुएशन इस टाइम चल रही है, उसको चेंज किया जाए। उसको चेंज करने के लिए ही ये आपके साथ एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, बिकॉज ये नहीं चाहते कि हमेशा आपका ब्रेकअप ही चलता रहे या आपके साथ नो कॉन्टैक्ट ही चलता रहे।
And then we have justice. मुझे लग रहा है कुछ लोग तो यहाँ पे अपने कर्मा डील कर रहे हैं। हो सकता है इन्होंने अगर आपको पेन में दी डाला है या फिर किसी तरह से आप लोगों को किसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में डाला है तो अब इस पर्सन को उसका कर्मा मिल रहा है। ये खुद भी काफ़ी ज़्यादा अपनी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन से गुजर रहे हैं। कुछ हद तक विद, कुछ हद तक तो मुझे with the justice and with the death दिख रहा है कि इस पर्सन की स्पिरिचुअल अवेकनिंग चल रही है, जहाँ पे इनकी लाइफ जो है वो बड़े स्पिरिचुअल लेसन इनको मिल रहे हैं और इनकी लाइफ बड़े अच्छे से ट्रांसफॉर्म हो रही है। यस, सो दैट्स वाई वो फील कर रहे हैं कि अब वो जो है ना पर्सन काफ़ी हद तक मेच्योर हो चुके हैं। अगर पास्ट में मेंटली मेच्योर नहीं थे, एज वाइज अगर मेच्योर नहीं थे तो वो भी हो चुके होंगे विद द टाइम। अदरवाइज ये पर्सन मेंटली और स्पिरिचुअली बहुत हद तक ट्रांसफॉर्म हो चुके हैं, मेच्योर हो चुके हैं। इसी वजह से अब आपके इस कनेक्शन में बैलेंस करना चाहते हैं। पास्ट में मुझे लग रहा है आप दोनों के दरमियान कुछ ना कुछ काफ़ी हद तक झगड़े वगैरह रहे हैं, मतलब there was a lot of fights जो आप दोनों के दरमियान चल रही थी, काफ़ी आर्ग्यूमेंट्स जिसकी वजह से शायद कनेक्शन एंड हो गया था आपका, या फिर इस इंसान ने खुद ही आपसे ब्रेकअप कर लिया था। बट इन्होंने जो भी कुछ किया है ना, आपको पेन तो दी है ना, अब उस पेन का इस इंसान को कर्मा ऑब्वियसली हैवी मिल रहा है कि इस इंसान की लाइफ में चीज़ें इनको काफ़ी हद तक ग्रो करवा रही हैं। इसी वजह से ये इंसान आपकी तरफ आना चाहते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे एक इंसान अपने हार्ट को ओपन कर रहा है, ठीक है, तो वो जब इट्स अ रिब्स, तो वो जब हार्ट को ओपन करके देखते हैं तो इनको स्टिल लगता है कि आप इसके अंदर हो। इस इंसान की सोल में, इस इंसान के हार्ट में अभी भी कहीं ना कहीं आप लोगों को लेकर बहुत सारी फीलिंग्स, emotions हैं। सो ये आप बैलेंस करना चाहते हैं बिकॉज ये इंसान अपने कर्मा डील कर रहे हैं। इसी वजह से अब आपके साथ फेयरली चीज़ों को लेकर चलना चाहते हैं जो पास्ट में नहीं चल सके। Number 11, number 2, number 13 and 4 is also important. कुछ लोगों की तरफ से 24, uh, एज या डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, अदरवाइज 14, 11 डेट ऑफ बर्थ, 2 या 4 लाइफ पाथ नंबर भी हो सकते हैं। स्कॉर्पियो एंड लिब्रा की एनर्जी अभी तक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रही है। यस, सो ये चीज़ों को बैलेंस आउट, uh, करना चाह रहे हैं आप लोगों के साथ। And we have it's emperor. Yes, back to back major arcana की एनर्जीज आ रही हैं गाइस। आप देख सकते हो मैं लाइफ शफलिंग कर रही हूँ। तो ये जो भी पर्सन है ना, इस पर्सन की नज़र आप पे है। आप देख सकते हो यहाँ पे भी एक आइज़ है, ये पर्सन की नज़र आप पे है कि इनको आपके साथ हर चीज़ को बैलेंस आउट करना है। और कुछ लोगों ने जिनके जिन्होंने आपके साथ ब्रेकअप कर लिया था, अभी तो सिचुएशन ऐसी दिख रही है कि वो आप इंसान आपके साथ अपनी लाइफ को सेटल करना चाहते हैं। फॉर सम ऑफ यू हो सकता है इस इंसान ने आपको छोड़ के या आपके साथ ब्रेकअप करके किसी और के साथ, अ, कोई रिलेशनशिप बना ली, पार्टनरशिप बना ली। इवन कि मुझे यहाँ पे मैरिज भी दिख रही है इस इंसान की, हो सकता है ये ऑलरेडी किसी और के साथ मैरिड भी हैं या हो गए थे। बट अभी कुछ लोग या तो उनकी मैरिज में या उनकी वो जो भी उन्होंने लाइक अपनी लाइफ सेटल की थी, या तो उधर बैलेंस नहीं बन रहा। अदरवाइज़ कुछ लोगों का तो मुझे यहाँ पे लिटरली दिख रहा है कि इनका कोई ना कोई, अ, इशू चल रहा है, लीगल इशू।
या तो डिवोर्स का कोई इशू चल रहा है, यहाँ पे ये एनर्जी भी दिख रही है, क्योंकि ये वहाँ पे कनेक्शन को ख़त्म करके आना चाहते हैं आपकी तरफ। बिकॉज कुछ लोगों की तरफ से यहाँ पे कंफर्मेशन यही आ रही है कि कुछ लोग मतलब लाइक ये है पर्सन ऑलरेडी किसी मैरिज में है या वो किसी कमिटमेंट में है, जो इनको आपकी तरफ आने के लिए उस चीज़ों को पहले अपनी लाइफ से टोटली वॉश आउट करना पड़ेगा, टोटली उधर से ख़त्म करना पड़ेगा, टोटली एंड करना पड़ेगा, तभी जाके ये इंसान आपके साथ चीज़ों को दोबारा से रिन्यू कर सकते हैं। और इनको पता है कि आप तभी रिन्यू करोगे जब ये इंसान पिछला सारा अगर किसी के साथ ऑलरेडी इन्वॉल्व हैं तो वो एंड अप करेंगे। तो हम्म, अगर आप दोनों सिंगल हो तो डेफिनेटली ये इंसान जो भी आपको मैरिज की कमिटमेंट देना चाहते हैं और अपनी लाइफ को आपके साथ सेटल डाउन करना चाहते हैं, बिकॉज ये पर्सन जो भी है ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं। कुछ लोगों की तरफ से तो ये पर्सन हो सकता है खुद ही किसी लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस, मतलब लॉ एंड ऑर्डर प्रोफेशन से हैं, या फिर हो सकता है ये पर्सन खुद ही किसी तरह से लॉयर हो सकते हैं, अदरवाइज़ ये पर्सन किसी गवर्नमेंट फील्ड से मुझे दिख रहे हैं, लाइक ये पर्सन किसी फाइनेंसी से हो सकते हैं, बिजनेस से हो सकते हैं, या किसी गवर्नमेंट की जॉब हो सकती है इनकी। यस, हम्म, तो नंबर फोर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है। एरिस की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये पर्सन जो भी है ना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाहते हैं आप लोगों की, एंड जो भी इन्होंने पास्ट में मिस्टेक्स की हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी खुद ही एक्सेप्ट करेंगे कि हाँ जी इन्होंने गलती की है, इनसे गलती हो गई थी, इनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। या और अगर इनकी ऑलरेडी मैरिज कहीं हो चुकी है आपको छोड़ने के बाद, तो वो कार्मिक मैरिज थी, वहाँ पे कार्मिक लेसन इस इंसान को मिलने थे, सो वो मिल भी रहे हैं और काफ़ी हद तक ची-, चीज़ें मिल भी चुकी हैं इनको। We have king of disc. ये पर्सन जो भी है वो आपके साथ अपनी लाइफ को सेटल डाउन करना चाहते हैं और आपकी तरफ एक स्टेबल ऑफर लेकर आना चाह रहे हैं। We have ace of wands, it's a new beginning by the way. ये पर्सन जो भी है इनको फिजिकली एंड सेक्सुअली बहुत ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्शन है। यस, और ये पर्सन कहीं ना कहीं न्यू आइडियाज़ प्लान कर रहे हैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही पैशनेट और एक अट्रैक्टिव कनेक्शन को स्टार्ट करने का के लिए, बिकॉज इट्स अ फायर। तो डेफिनेटली इस इंसान के अंदर जो है वो काफ़ी हद तक एक एनर्जीज जो फ्लेम है ना वो बर्न हो रही है। दैट्स वाई, मतलब बर्न क्या हो रही है, आपसे एक नए रिश्ते की बिगनिंग करने की एक चाह जो है वो कहीं ना काफ़ी हद तक इस इंसान के अंदर बर्न हो रही है। सो दैट्स वाई ये आपके साथ एक न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं और उस बिगनिंग करने के लिए अपनी लाइफ को चेंज करना इनके लिए बहुत ज़्यादा इस टाइम इंपॉर्टेंट दिख रहा है। विद द सिक्स ऑफ वॉन्ड्स ये पर्सन जो भी है वो आपके साथ डेफिनेटली कमिटमेंट करना चाहते हैं और आपके साथ कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, बिकॉज मुझे एनर्जी दिख रही है ये पर्सन जो भी है ना ये चाहते हैं कि इस इंसान की आपके साथ लाइफ सेटल डाउन हो जाए, इनको विक्ट्री मिलनी चाहिए इस कनेक्शन में with the ace of wands and with the six of wands. ये आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, आपको चूज़ करना चाहते हैं अपनी लाइफ को सेटल डाउन करने के लिए और स्पेशली अपनी लाइफ को एक बहुत ही पॉजिटिवली और पैशनेटली चेंज करने के लिए।
यस, बिकॉज ऐसा लग रहा है जैसे इस इंसान को बड़ा ना बहुत ज़्यादा जुनून सा है आप लोगों को लेकर, और सीरियस, सीरियसनेस बहुत ज़्यादा दिख रही है मुझे स्ट्रॉन्ग इस पर्सन की फीलिंग्स में। It's a very strong Aries, Leo, Sagittarius energy, otherwise Scorpio, Libra and Taurus, Virgo, Capricorn की एनर्जी भी यहाँ पे है। Number 1, 6 and 4 is also important. Double four की एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। 21, 26 कुछ लोगों की एज या डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, कुछ लोग हो सकता है 40 प्लस भी हो सकते हैं। Now let's see more persononyourmind, क्या है उनके current feelings and emotions, and then मैं उनका नेक्स्ट मूव भी देखूंगी। बट मुझे अभी तक सिचुएशन दिख रही है ये इंसान जो है नेक्स्ट मूव आपके साथ न्यू बिगिनिंग करेंगे और आपको प्रपोजल देंगे और आपके साथ एक बहुत ही सक्सेसफुल कनेक्शन एंड रिलेशनशिप को स्टार्ट करेंगे। We have your higher self. ये पर्सन फील कर रहे हैं कि इस इंसान की डेफिनेटली हायर सेल्फ जो है वो आपसे बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली कनेक्टेड है। कहीं ना कहीं इस पर्सन का हार्ट चक्रा इतना ज़्यादा एक्टिवेट है कि वो चाहते हैं कि आपके साथ जो है ना उनके emotions कनेक्ट हो जाएं। We have great gratitude. यहाँ पे भी ग्रेटिट्यूड की एनर्जी है, यहाँ पे भी ग्रेटिट्यूड की एनर्जी है। इट मीन्स कि यहाँ पे टू टाइम्स जो है एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली रिपीट हो रही है। यहाँ पे एक एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रही है कि ये इंसान आपसे कम्युनिकेट करना चाहते हैं। There is a lot of birds chatter की एनर्जी है। ये पर्सन आपसे बात करके अपनी लाइफ में डेफिनेटली यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड शो करना चाहते हैं और आपकी प्रेजेंस का भी यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड शो करना चाहते हैं, क्योंकि इनको लगता है आपके साथ बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअली कनेक्शन है। इस पर्सन का इस टाइम जो हार्ट चक्र है ना वो बहुत ज़्यादा सुपरली हाईली एक्टिवेट है एंड वो आपके साथ बहुत ज़्यादा कनेक्शन में इस टाइम अपने आप को फील कर पा रहे हैं। ट्रिपल फोर की एनर्जी भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रही है, डबल टू की एनर्जी भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। And then we have 3, intuition and manifestation. ये पर्सन अपनी इंट्यूशन को सुन रहे हैं, ठीक है, अपनी गट फीलिंग्स को सुन रहे हैं, क्योंकि इनको लगता है आपके साथ एक इंट्यूटिवली स्पिरिचुअली कनेक्शन है। दैट्स वाई ये इंसान आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं ताकि आपकी जो है वो इस मीटिंग की, अ, बिगनिंग हो। कुछ लोगों की तरफ से 30 प्लस एज भी दिख रही है, 34, 32, 31, 36, अदरवाइज 3 लाइफ पाथ नंबर या डेट ऑफ बर्थ भी हो सकता है। बट ये जो भी पर्सन है ये मैनिफेस्ट आपको भी कर रहे हैं एंड आई थिंक आप भी मैनिफेस्ट कर रहे हो। कहीं ना कहीं हो सकता है आप दोनों का टेलीपैथी कनेक्शन भी है, क्योंकि आप दोनों इंट्यूटिवली एक दूसरे से कनेक्ट हो। And we have kindred partnership. Definitely ये इंसान जो भी है ये आपके साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं, बहुत ही रोमांटिकली पार्टनरशिप करना चाहते हैं आपके साथ इस कनेक्शन को स्टार्ट करने के लिए, बिकॉज नंबर 1 की एनर्जी है। डबल वन नंबर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है, 11 11 काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। तो ये जो भी पर्सन है ना guys, they really wanna date you, they really wanna start a romantic connection with you. ये उसी रोमांटिक कनेक्शन को स्टार्ट करने के लिए ना आपको बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बिकॉज ये पर्सन जो भी है वो आपके साथ अपनी लाइफ को एडवेंचर में लेकर जाना चाह रहे हैं। This person really wanna start a new connection, romantic connection basically, एक लव कनेक्शन आपके साथ स्टार्ट करके आपके साथ इंजॉय करना चाहते हैं अपनी लाइफ को।
बिकॉज ये जो भी पर्सन है ये फील करते हैं कि आपके इस कनेक्शन में इतनी पोटेंशियल है कि ये इंसान जो है ना वो आपके साथ एक बहुत ही स्टेबल और एक स्ट्रॉन्गली कनेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। आप में पोटेंशियल देखते हैं, उनको लग फील हो रहा है इस टाइम कि आपके साथ जो, जो भी कनेक्शन बनेगा ना, वो पार्टनरशिप जो बनेगी ना, वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी। लेट्स सी मोर, देखते हैं इनका नेक्स्ट मूव क्या होगा। Persononyourmind, their next move. We have eight of cups, we have four of sword. Next move में ऐसे लग रहा है कि ये इंसान आपको छोड़ के क्यों गए थे उसके बारे में सोचने वाले हैं, ताकि आपको कुछ बात कहने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए सॉलिड भी तो हो ना। विद द एस ऑफ डिस्क, ये आपको जो छोड़ के गए थे उसके बारे में काफ़ी हद तक कंसर्न दिख रहे हैं, काफ़ी हद तक सोचते हुए दिख रहे हैं, बिकॉज ये पर्सन नेक्स्ट मूव में सोचने वाले हैं और फील करने वाले हैं कि ये आपको जब से इन्होंने छोड़ा है, जब से आपसे वॉक अवे किए हैं, करी है ना, तब से इसकी लाइफ में सुकून नहीं है, इसके लाइफ में पीस नहीं आया, ये इंसान हील नहीं हो पाए सही से, ये इंसान अपने आप को बैलेंस आउट नहीं कर पाए इमोशनली, हर टाइम आपके बारे में सोचते रहे हैं। तो उसी चीज़ों से निकलने के लिए with the ace of pentacles ये आपके पास एक नई अपॉर्चुनिटी इस कनेक्शन को स्टार्ट करने के लिए एक सॉलिड अपॉर्चुनिटी लेकर आने वाले हैं। यहाँ पर टाइमिंग में बात करूँ तो वन मंथ की टाइमिंग मुझे आ रही है, वन मंथ की, सॉरी वन मंथ की टाइमिंग आ रही है, बट ऑब्वियसली हर एक इंसान के लिए टाइमिंग डिफरेंट होगी, बट एनर्जी यही दिख रही है ये आपको क्यों छोड़ के गए थे उसके बारे में अच्छे तरीके से सोचते हुए फिर ये इंसान आपके पास ऑफर लेकर आएंगे, ताकि अगर आप पूछ लो कि ये इंसान ने आपको पहले क्यों छोड़ा था तो कुछ एक्सप्लेन करने के लिए या कुछ अपने बारे में डिफेंड करने के लिए तो इनके पास हो। या एंड ऑल्सो ये पर्सन का एक और एक्शन आपकी तरफ लेने की रीज़न ये भी होगी कि इनको ये, ये पर्सन सोचने वाले हैं आने वाले टाइम में इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा कि कहीं ये ना हो जिस तरह इन्होंने आपसे वॉक अवे किया, इमोशनली डिटैच किया खुद को, तो कहीं आप भी हमेशा हमेशा के लिए इस इंसान से इमोशनली डिटैच ना हो जाओ। उसके बारे में ये इंसान बहुत हद तक मेंटली मुझे लग रहा है डिस्टर्ब होंगे एंड देन वो डिसाइड करेंगे कि आपकी तरफ एक्शन लिया जाए और एक सॉलिड अपॉर्चुनिटी इस कनेक्शन को स्टार्ट करने के लिए आपकी तरफ लेकर आई जाए, फिर ये इंसान एक्शन लेगा आपकी तरफ। यस, या तो वो फील करेंगे कि बहुत ज़्यादा आप इमोशनली डिटैच हो चुके हैं उनसे, आगे मूव कर गए हो, तो वो इंसान उस चीज़ को ना बेयर नहीं कर पाएंगे। सो दैट्स वाई वो आपकी तरफ फाइनली नेक्स्ट एक्शन में मूव लेंगे कुछ ना कुछ। Yes, so this is your reading. I hope this will help you and resonates with you. मुझे कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। I will see you in my next video. Till then take care, bye.